Hi, hope so you all are absolutely fine. और टेलीग्राम के ऊपर दी गई स्टडी के द्वारा आप लोग एक अच्छा प्रॉफिट बना रहे हैं, मुझे ये आशा है, ये मुझे उम्मीद है। अब बात ये आती है कि एक दिन पहले स्टॉक पोस्ट करता हूं और सुबह भी काफी सारे लोगों को ट्रेड लेने में Dar Lagta Hai, लेकिन जब मैं अपना ट्रेड शेयर करता हूं कि हाँ मैंने पोजीशन बना ली है, तो उसके बाद काफी सारे लोग पोजीशन बनाते हैं। लेकिन उसके बाद जब मैं एक पोस्ट करता हूं वोटिंग कि भैया have you taken trade with me, दूसरा ऑप्शन मैं यहां पे ये देता हूं कि नो ब्रो Dar Lagta Hai, तो उसमें 50% की वोटिंग उसमें जाती है और 50% यस ब्रो की पोस्टिंग में जाती है। तो मुझे लगा कि आज इसके ऊपर वीडियो बनाते हैं और चलिए ऐसे ही इस मिजाज में ही बनाते हैं। तो प्लीज लाइक कर देना, शेयर कर देना अगर आपको आंसर मिल जाए। देखो दोस्त, किसी भी चीज की अगर आप शुरुआत नहीं करोगे ना तो उसके एंड रिजल्ट पे नहीं पहुंचोगे। आप बोलो मैं बिना पेपर दिए पास हो जाऊं तो हो सकोगे, आप बिना बोलो मैं पेपर दिए फेल हो जाऊं तो हो सकोगे? नहीं होगा। तो आपको बैठना पड़ेगा, पेपर देना पड़ेगा, किसी चीज को देखना पड़ेगा, एक्सपीरियंस करना पड़ेगा, फेस करनी पड़ेगी प्रॉब्लम, तब जाके आपको पता चलेगा कि हाँ नहीं ऐसे नहीं ऐसे करना है। तो इसका जो सोल्यूशन है, इसका सिंपल सा एक सोल्यूशन है Money Management. Money Management के ऊपर मैंने काफी बड़ा एक वीडियो भी बनाया, अभी कुछ दिन मैंने लाइव आप लोगों को सिखाया, लेकिन फिर भी चलिए मैं दोबारा से आपको कुछ चीजें बताता हूं, इस, इनके ऊपर गौर कीजिएगा। देखिए, हमें ना मार्केट में ठहरना है। अगर आप मार्केट में ठहरने आ जाओगे ना तो आपको डर नहीं लगेगा। देखो, हमारी पॉकेट में क्या जितने पैसे होते हैं हम एक दिन में खर्च करते हैं, जितनी हमारी सेविंग होती है क्या हम एक दिन में खर्च करते हैं? नहीं करते। तो फिर हमारे जो डीमैट अकाउंट में पैसा है हम क्यों उसका पूरा इस्तेमाल करते हैं, क्यों पूरी लिमिट ले लेते हैं, क्यों हम, अ, मतलब एक ही दिन में अमीर होना चाहते हैं? बताइए, क्या पूरा पैसा बिजनेस में हम लगा देते हैं? नहीं, कुछ रखते हैं ना संभाल के, इंश्योरेंस भी करवाते हैं। तो उसी तरह जब एक ट्रेड लेना है तो थोड़ा सा इंश्योरेंस होना चाहिए, या फिर आप कह सकते हो आपके पास बी प्लान होना चाहिए। अब बी प्लान क्या है ये भी मैं बताऊंगा। तो देखो, सबसे पहले आपकी जितनी कैपिटल है, दस हजार, पांच सौ, हजार, जितने से भी यार, whatever you have in your demat account, first of all just divided, इसको ना डिवाइड करो कि भैया मुझे मार्केट में अगर छह महीने के तक रहना है तो मैं महीने के कितने ट्रेड लूं और कितना लॉस लूं, ठीक है ना। सोचो अगर आपने भैया आज एक ट्रेड में ट्वेंटी रुपीज का लॉस है या कितना भी है, समझ लो आपकी कैपिटल दस हजार है और दस हजार से आप चाहते हो मैं छह महीने तक मार्केट में रहूं, तो छह महीने के हिसाब से एक सौ अस्सी दिन जो आपके बनेंगे कुछ ट्रेडिंग के, उसमें से भी ट्वेंटी डे होते हैं ट्रेडिंग के, तो ट्वेंटी इंटू आप सिक्स करोगे तो आपका सीधा सीधा बन जाएगा टू सिक्स ट्वेल्व, मतलब एक सौ बीस ट्रेडिंग सेशन। तो अगर आप एक सौ बीस ट्रेडिंग सेशन लेके चल रहे हो कि मुझे ट्रेड करना है, तो भैया अपनी दस हजार कैपिटल को एक सौ बीस के साथ डिवाइड कर लो, तो पर डे का आपका उतना रिस्क रहेगा, ठीक है ना। लेकिन अगर आप चाहते हो भैया दस ही दिन में मुझे अंबानी बनना है, तो वो नहीं होने वाला। कोई भी चीज एक दिन में रिजल्ट नहीं देने वाली। कभी-कभी किस्मत इतनी खराब होगी आपके तीन से चार दिन लगातार एसएल हिट होंगे, ये बात भी ध्यान रखिएगा। तो उसमें एक गैप देना पड़ता है, रुकना पड़ता है ट्रेडिंग में।
तो भैया जब तक आप अपने आप को ये नहीं समझा लेते कि मुझे मार्केट में छह महीने के लिए रुकना है और इसी कैपिटल के साथ रुकना है, कम होगी तो मैं और लॉस कम कर दूंगा, ठीक है ना। अगर आज दस हजार मैंने सोचा मैं छह महीने के लिए डिवाइड कर रहा हूं, पर डे का रिस्क मेरा सौ रुपए का है, दो सौ रुपए का है, तो इसको मुझे छह महीने के लिए चलाना है। कल ही आपने सौ रुपए का लॉस कर दिया तो अब नाइनटी नाइन हंड्रेड बचे, विद ब्रोकरेज अगर काटोगे तो नाइनटी एट हंड्रेड जितना भी आप बना लो। फिर उसको डिवाइड करो कि भैया अगले जो दिन बचे हैं मैं उसके हिसाब से चलूंगा तो कितना पीछे बचेगा। जब आप छह महीने तक मार्केट में टिक गए ना तो आपको अपनी स्ट्रेटेजी पे खुद भरोसा हो जाएगा, कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपको ट्रेड करने का। छह महीने तो क्या, मैं कहता हूं आप पंद्रह दिन ऐसा करके देखिए, बीस दिन करके देखिए, आप पैसा बनाएंगे। और अपने मन से बस एक चीज निकाल दो कि मुझे लॉस रिकवरी करनी है और मुझे एक दिन में अमीर बनना है। ये दो चीजें जब आप मार्केट्स में आए हो और ये आपने माइंड से निकाल दी तो पैसा खुद आएगा और आप डरोगे भी नहीं। तो जिनको भैया Dar Lagta Hai उनको बस यही बोलना चाहूंगा, आप जो पर डे का लॉस है उसको तीन ट्रेड में डिवाइड कर सकते हो कि भैया मैं अपने आप को तीन चांस दूंगा। देते हो ना तीन चांस, क्या एक ही चांस में खत्म हो जाते हो आप जिंदगी में? तीन चांस दूंगा, एक उस लॉस को भी तीन ट्रेड में डिवाइड करो, आज तीन ट्रेड मारूंगा, एक एक में ये लॉस लूंगा, दो में प्रॉफिट होगा तीसरा नहीं करूंगा, दो में लॉस होगा तीसरा करूंगा नहीं, तो उससे भी आप बचा सकते हो। तो इसके लिए तो मेरा एक सेशन भी है, आप कंप्लीट उसको देखिए, वीडियो बेसिक टू हीरो वाली जो है फंडामेंटल करके, तो आप काफी सारी चीजें उसमें सीखेंगे। तो मुझे आशा है, मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो में आपने कुछ सीखा होगा। सीखा है तो लाइक करें, शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा आगे लोगों तक पहुंचाएं। और प्लीज टेलीग्राम चैनल को भी शेयर करें एंड ज्वाइन जरूर करिएगा मेरी स्टडी पाने के लिए। बाकी भैया रिस्क आप सबका है, सोचकर समझकर इन्वेस्ट करो। I am not SEBI registered और जो भी बताता हूं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट बताता हूं, ये सोचकर कि आप मेरे भाई हो, मैं आपका भाई हूं, छोटा बेटा समझो, बड़ा बेटा समझो, जो समझना है आप समझ सकते हो। और हो सके तो सपोर्ट करिए भाई को, शेयर करिए वीडियो और जितना हो सके आगे फॉरवर्ड कीजिए। मैं इसी तरह की और भी स्टडी पोस्ट करूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।